आज हम देखेंगे विधवा महिला का संपत्ति में कितना अधिकार, सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में किया स्पष्ट। वीडियो को लाइक, comment, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम मामले की सुनवाई करते हुए बड़ा फैसला दिया है। विधवा महिला के भरण पोषण अधिकार से जुड़े मामले की सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि हिंदू उत्तराधिकार कानून 1956 के सेक्शन 14 एक के तहत हिंदू विधवा महिला अगर किसी संपत्ति की देखभाल कर रही है या उसका उस पर नियंत्रण है तो पति की मृत्यु के बाद भी महिला का उस पर पूरा अधिकार है। जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस बेला त्रिवेदी की बेंच ने यह फैसला दिया है। जजों की बेंच ने अपने फैसले में कहा कि धारा चौदह एक महिलाओं के पक्ष में एक उदार परिदृश्य की अपेक्षा करता है। इसके पीछे सामाजिक आर्थिक उद्देश्यों हैं। कोर्ट ने माना कि विधवाओं को भी संपत्ति में पूरा अधिकार मिलना चाहिए। कोर्ट ने फैसले में कहा, यह 1956 के अधिनियम की धारा चौदह एक के आधार पर है। हिंदू विधवा का सीमित हित अधिकार खुद ब खुद पूर्ण अधिकार के तौर पर बदल जाता है। यह स्पष्ट है कि ऐसी संपत्ति जो महिला के पास है, भले ही वह 1956 के अधिनियम के शुरू होने से पहले या बाद में अर्जित की गई हो। अदालत एक परिवार के दो मृत सदस्यों के बीच विवाद की सुनवाई कर रही थी। दोनों सदस्यों के कानूनी प्रतिनिधियों एलआर के जरिए केस की सुनवाई आगे बढ़ाई जा रही थी। अपीलकर्ता के वकील ने प्रतिवादी की संपत्ति पर दावा किया था। संपत्ति पर एक विधवा का हक साल उन्नीस सौ तिरपन से था। Thank you.